लोगसबा सामानिय नर्वाचन दोहजार चौवीस में दिव्यांग और 85 साल से अधिकुम्र के मतदाताओं को घर-घर मतदान करवाने के लिए तैनाद किये गए मतदान अधिकारियों को पौडी स्थित प्रेक्षा ग्रिह में प्रेशिक्षन दिया गया जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर आशीश चौहान ने कहा कि बुजर्ग और दिव्यांग मतदाताओं के लिए घर-घर जाकर मतदान कराने की प्रक्रिया 6 से 8 अपरेल की बीच चलेगी उन्होंने कहा कि 85 वर्ष से अधिक उम्र के और दिव्यांग मतदाता बैलेट पेपर के माध्यम से मतदान करेंगे बैलेट पेपर मतदान कराने के लिए 146 से टीमें गठित की गई हैं जिन में 440 कार्मिकों की तैनाती की गई है लगए 1711 जो मतदाता हैं हमारे दिव्यां मतदाता तो 85 प्लस के टेगरी के तो उनके जो रिस्पॉंसिस मिलें और उनके द्वारा ये अच्छा वेक्ट की गई ही कि वो पूस्टल बैलेट के माध्यम से अपने घर पर मतदान करेंगी तो उप लोग तकर में 146 टीम्स बना आने वाली हैं तो उन मेंबर्स किया ट्रेनिंग भी थी एस डीम्स या एरो इस तर पर उनको ब्रीफिंग भी दी गई है और जो भी इंपॉर्टन इंस्रुक्शन जो भी दिये गए है